नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रंकला में आज सुनेंगे मैं त्रेई पुष्पा जी की कहानी कृतग्ये लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई होई कहानिया आपको अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परचितों में शेयर भी करें बेल आइकन तबाना बिल्कूल भी ना भूलें आज सुनिये कृतग्य सारी रात अनुपम सो नहीं सके हाला कि सोते समय उन्होंने लारपोच की गोली ली थी वे जानते थे कि नेंदाना संभव नहीं चिन्ताओं के बवंडर मस्तिश्क को मतने पर निरंतर आमादा है दवा ने प्रभाव नहीं दिखाया वे पलक जपकाने को तरस गए यदि कल रुपया नहीं मिल पाया तो पूरा भुपतान जमीन के मालिक को नहीं कर पाये तब पूरा पचीस हजार अग्रिम राशिका मारा जाएगा जीवन भर की कमाई से ले दे कर यह जमीन खरीदने की सोची थी वह भी हाथ से जाती रहेगी लगबग रात के तीन बजे नींद की एक गोली पानी के साथ और निगल ली तुम सोती क्यों नहीं सवेरे फिर जल्दी उठकर चलना है कार ड्राइव करनी है तुमें वसुधा ओंगियाय स्वर में बोल कर फिर गहरी नींद सो गई वे मुँ अंधियारे ही चल दिये थी साथ में वसुधा थी बैंक खुलने के समय से पहले ही पहुँचने की हरबड़ी में उन्होंने कई बार कार हाई स्पीट पर चलाई और मथुरा यथा समय पहुँचने में सफल हो गए शनिवार का दिन था बैंक में केवल बारा बजे तक पैसे का लेन देन दिल्ली में ही प्रबंध हो गया होता तो यह मारा मारी न मचती वे जुझला उठे अपने मित्रों पर भारी छोब था जो कहकर भी मुकर गए असमर्थता में दात निपोर उठे वह भी एन वक्त पर मथुरा बहुत दिन बाद आये थे रिक्षे, साइकिल और रेहनियों के उफनते सहलाब में चलने की आदत छूट कई थी अनुपम की आपस में भिड़कर कार निकालना दुशकर था और बेहत खतरनाग भी लोगों की छोटी-छोटी लापरवाही पर बे अनायास ही उबल पड़ते साले देख कर नहीं चलते ट्रैफिक डिसिप्लिन है ही नहीं यहां वसुदा ने कुछ कहना नहीं चाहा वियर्थ ही तनमैता में व्यवधान पड़ता इस मटमैले उजडे खंडहर से शहर में वे कैसे रहा करते थे सोच नहीं पा रहे थे खैर एक कोने में कीचड के ढेर को बचा कर नरम मुलाइन सफेद खरगोश सी मादूती समाल कर खड़ी कर दी दो बार पीछे को लोट-लोट कर इस्थान का मुआयना किया फिर आश्वस्त होकर आगे बढ़े पुराने गोलाकार किले नुमा द्वार से बैंक के भीतर प्रवेश किया था वसुधा को एक स्थान पर खड़ी रहने का आदेश दे गए और स्वयम एक सीट से दूसरी पर जपड़ते से फिर रहे थे हर बाबू के पास जा जाकर अपनी व्यथा उगल रहे थे आप तो बैंक की हालत देख रहे हैं साहब इमारत बन रही है रजिस्टर फाइलें साब उलट उलट हो गई है सीट पर बैठे सजजन ने चल रहे काम की और इंगित किया तूटी फूटी इमारत एक होती भुडभुडी दे हैं उपर सीडियों पर टंगी हुई नीचे काम में तनमय दोलती हुई फर्स पर मिट्टी से बनी खेतों की सी छोटी-छोटी क्यारिया सभी में भरा हुआ पानी उपर तक लबा-लब उसी गंगा में जूते भिगोते ही तो वे वसुधा के साथ अंदर पहुचे थे सब देख सुनकर उनका चेहरा उतर गया क्लर्क तरस खाने लगा ऐसा करो उन साहब से मिलो शायद आपका काम आज ही हो जाए वे लपक कर उस सीट पर पहुचे आप सोमबार को आ जाओ तो तसली से आपका काम कर देंगे उसी दिन वादा करते हैं फिक्स पर रिण देने की आप चारिकताएं भी तो कम नहीं होती जमा करना हो तो पांच मिनट नहीं लगते कहकर वे लाचार हो उठा मैनेजर कहां है वे अपसरी लहजे पर उतर आए अभी अभी गए हैं बाहर जरूरी काम से सपाठ सा उतर मिला वे चुप बैठ गए हताशा की परिधी में समाए तनाव के नीचे दबे हुए कुछ थर्थराय से और कोई युक्ती नहीं उन्होंने बाबूँ को चारा टाल कर ललजाने का यतन किया कैसी बातें करते हैं आप यदी हो सकता तो हम आज ही न करतेते आपका काम अच्छा आपके बैंक में कोई हरीश काम करता है हरीश कुमार गुपता हाँ हाँ आप जानते हैं उन्हें हरीश नाम सुनते ही वसुधा के मुख पर प्रश्णवाचक चिन उभर आए कौन हरीश अरे वही मुरली अपने हरीश अंकर चाचा का किसी ने बताया था इसी बैंक में लग गया है हरीश नाम है मुरली का वसुधा मन में सोचती रही सफेद कमीज पैंट पहने कद्दावर छरहरा युबक सामने आकर खड़ा हो गया ताजगी भरा हुआ चेहरा भावी? भाई सहाब? हर्शित विस्मित स्वर वसुधा को तुरंत पहचान गया भई पावों पर जुक कर उसकी आँखें आहलादी भाव से चमक उठी गुपता जी ये बेचारे बड़ी देर से आये बैठें है रिण लेना है आज ही बैंक की यह हालत हरीश का सहयोगी उसे पूरी इस्थिती समझा रहा था महज सहयोग था कि मुर्ली उसी बैंक में मिल गया देवदूद की तरह निसीम मरुस्थल में स्वक्ष शीतल प्रपाथ सा अनुपम को आराम दे कुर्सी देकर आत्मी वरिष्ट स्वजन की तरह बैठा गया भावी के लिए स्वयम कुर्सी खोज कर डाल गया चपरासी से बीच बीच में कोल्ड ड्रिंक्स चाय कुछ खाने को लाने के लिए कह गया स्वयम उस सीमित पलक जबकते समय में रजिस्ट्रों की खोज करता पसीने में नहाता रहा फॉर्म भर कर संबंधित लोगों के हस्ताक्षर कराने को मिन्नते करता रिरियाता एक से दूसरे पर भागता रहा कमीज भीक कर पूरी पीट से चिपक गई थी हुमस भरी दम घोटु गर्मी में माथे पर पसीने की धार अबाद गती से बहती रही कभी यहां कभी वहां वसुधा उसे मो सुखाय दौरते भागते देखती रही किस लिए ऐसी जी तोड मेनत और किस लिए अपने बूते से बाहर की पुरजोर कोशिश किस बात का प्रतिदान कर रहा है यह बरसों पहले जब वह हमारे यहां आया था भयंकर शीत लहर थी ओले गिरने के बाद की संसनाती तेज हवा कपलों के मोटे लबादों के बीच से शरीर छेदती हुई नो दस बजे तक सूरज नहीं दिखता था घड़ी दो घड़ी को उदय भी होता तो ठंडा पीला कमजोर सा अस्तित्व विहीन चारो और धुंद की चादर से ढखा निस्सीम संसार कोई पाखी पखेरू न दिखता था आदमी सडक पर चलते बौने से हो उड़ते ठंड से सुकड़े हुए अखबार में छपा था पिछले पचास वर्षों में ऐसा शीत नहीं पड़ा ऐसी ठिठूरती सुबय के दुंदलके में द्वार पर दस तक हुई बहुत हलकी शालीन उसकी ठीक पश्चात गंटी का अनायास नन्हा सस्वर जैसे किसी का हाथ अंजाने ही सुच बटन पर धर गया हो ब्रम हुआ कि सचमुच द्वार पर कोई है या यों ही वजुधा ने शौल चारो और से कसकर लपेट ली फिर भी सीधी खड़ी होने में देह साथ नहीं दे रही थी सिकुडी सिमुटी दरवाजा खोलने चल दी किवानों के दोनों पलों के बीच खड़ी वह आगंतु को कुछपल देखती रही निर्निमेश अपलग चीनिने का भरसक प्रयत्न पहचान मजबूत थी मुरली हो न उसने सिर हिला कर स्विकृत दी मैंने तुम्हीं बच्चा देखा है छोटा सा तुम्हारे बच्पन में भाभी कहता हुआ वह वसुधा के पाउं में जुकाया उसके होटों का रंग ठंड के कारण गहरा जामनी हो गया था बोलते समय दांत इसपस्ट किटकिटा हट में बजने लगे बे नाप लंबा सा रेतीले रंग का जिवन स्वेटर जगे जगे से छेददार बालों में भोर के गीले कुहासे की धुनदवाई सफेदी महीन बर्फ की दानेदाद परत्सी रहे रहकर प्रकंपन की ठंडी फुर्फुरी उट रही थी उसके शरीर में चौदह पंदरा वर्ष का वह किशोर बालक बडों के से गामभीर में सिम्टा प्रोढ़त के भार से दबा सा अंदर आ जाओ वसुधा के मन की ममता चलक पड़ी वह ठिटका ही रहा सहमे शश शावक्सा आज आओ न द्रड आग्रे पर वह सुगबुका उठा गीले रेत मिट्टी में सने लिसडे हुए सैंडिल संकोज मई इस्थिती में डूबा बाहर ही खोलने लगा जिजके हुए नत नेत्रों से फर्ष को टटोलता वह अंदर के कमरे में सरकाया वसुधा ने हाथ से बैठने का संकेत किया वह पलबर सोफे के पास पड़ी कुर्शी को घूरता रहा दूसरी बार हुक्म पाकर सिकुड कर बैठ गया कैसे आय मुरली साधारन सा प्रश्न था मगर आत्मियता भरी अनुगूंज से सराबोर हुआ वह मुक पर घिर आय संकोची भावं से पलबर को मुक्त हुआ सहज भावं से कुर्शी के हथे पर अपनी ठिटूरी हथेलिया फेरता रहा अच्छा मैं तुम्हारे लिए चाय लेकर आती हूँ फिर बातने होंगी वसुधा मतुरा में छूटे अतीच से जुडने की हिलोर मई उत्फुलता में जल्दी जल्दी पाउं बढ़ाने लगी वह रसोई घर की और मुडी ही थी की भावी सहसा मुरली का भराया स्वर गुंजा वह पलट पड़ी भावी, बाबुजी आवाज अधिक भारी हो उठी अवरुद कंठ में भीची हुई सी क्या हुआ बाबुजी को वसुधा का चिंता ग्रस्त बिस्मित प्रश्न बच पाएंगे की नहीं उनी को लेकर तो कहते कहते उसकी आंखें तरल हो आई गहनी पलकों के बीच से मोती सी सफेद बूंदे पानीदार राह बनाती हुई कपोलों पर ढुलकने लगी मुरिली, सांतना भरी हतेली का उश्म आत्मिये इसपर्श पीट पर महसूसते ही उसके भीतर के धीरस की दिवार यकायक ढह गई वह जार जार रो उठा बरसों का अंतराल पल भर में पिघल कर वसुधा को बच्चे से जोड उठा कहां है बाबुजी यहीं मेडिकल इंस्टिटूट के बाहर गहरी हिचकी के बावजूद वह वाक्य के तूटते खंडों को जोडने का प्रयास कर रहा था अकेले? नहीं, साथ में मा है उसने हथेलियों से आसु पोच लिए नाक लाल थी जुखाम जैसा हो आया करुना में समाई वसुधा चाय का प्याला उसके हाथ में थमा कर अपने बेडरूम की और दोड सी गई जहां अनुपम रजाई में दुब के अख़वार देख रहे थे ब्लोवर गर्म हवा फेंक रहा था निरंतर कमरे का तापमान बाहर की अपेक्षा आराम देह था सुन हाथ पाउं में चेतना का आभास कराने में सक्षम कौन है? अनुपम के चेहरे पर जिग्यासा फैल गई मुरली है अनुपम? कहते कहते वसुधा का मन भर आया करुणा ओमर्दने लगी कौन मुरली? प्रशनात्मक इस्थिती में उलजे अनुपम की भावों के बीच की जगह सिकुड कर छोटी हो गई वे ही मुरली? अरे वे जो मधुरा में अपने पडोस में रहते थे मीरा के छोटे भाई इतने सबीरे? असमय किसी के घर का द्वार खट खटाने की द्रश्टता पर अनुपम के मुक पर क्रोध मिश्रित अचरज की तीखी रेखा खिच गई वे फिर अकवार के भीतर सिमट गए देश विदेश की खबरों को आद्म साथ करते हुए पड़ेशान है बेचारे उनके बाबुजी बिकट बीमार है अनुपम यही मेडिकल में पिठा आये हैं अनुपम ने तनिक देर को अकवार से सिर निकाला और फिर यथावत समाचारों में तनमे हो गए साथ में चाची जी आई है वह अनुपम ज़ारा बिचाई गई उपेक्षा को फलान कर अपनी रो में बही चली जा रही थी अनुपम ने अकवार के पीछे से सहसा चेहरा उठा कर उसके आगे तान दिया आखों में गहरे सोच की जाईया मर राने लगी उन्हें उसी मुद्रा में छोड़ वह उठाई दुश्चिंता में डूबे उस बालक के पास भावी भाई साब तनिक मेरे साथ अधूरा बाक छोड़ वह आशा एवं आतुरता से उसे निहातने लगा बुझी आखे चमक आई वसुदा फिर उल्टे पाउ अनुपम के पास लोट गई अनुपम तुम जल्दी से तयार हो जाओ न अख़बार फिर पढ़ लेना मुरली के साथ जरा अस्पताल तक तुम तो सब डाक्टरों को जानते हो थोड़ी सहूलियत पती से अधिकार पूर्वक कहकर स्वयम रसोई में चली गई बेचारे भूखे प्यासे सर्दी में ठिटूरते हाई राम सोचकर महरी को बर्तनों से हटाकर हाथ धोकर आटा गूंधने का आदेश दे डाला और स्वयम सबजी काटने में लग गई ड्राइंग रूम में वसुधा की निगाह गई तो मुर्ली के पास सामने ही गाउन की जेवों में हाथ गर्माते अनुपम खड़े दिखाई दिये वह तनिक आश्वस्त हुई अनुपम कुशल मंगल आपत्ती बिपत्ती की खबर लेंगे तो आत्मविश्वास बंदे का बालग हो हम क्या कर सकते हैं भाई करना तो डॉक्टर को ही है अनुपम के सपाट बेलाग वाक सहानुभूती से अच्छूते आलू की तवचा छीलते वसुधा के हाथ सहसा थम गए मैं चलता तेरे साथ पर जरूरी काम है मुझे तू ऐसा कर कैजिवैल्टी में दिखा ले मरीज सीरियस होगा तो वे स्वयम भरती कर लेंगे मैं डिपार्टमेंट से फोन कर दूँगा अपनी बात कहकर अनुपम कुर्सी पर बैठे कमरे में सजी एंटीक सेनरीज और शोपीसेज पर तैरती निश्चित द्रिश्टी का वरत बनाते विरक्त भाव से बैठे रहे मुरली मूक बधिर्शा वह इस्तब्ध ओसन असंभावित नितांत रूखा पन अनुपम का एकहरे तूटते तार सा लटकता आश्वासन कल्पना नहीं की थी ऐसी पती के विरक्त भाव पर एक पल को विश्वास नहीं कर पाई बै क्या कह रहे हो अनुपम चाचा जी सिर्फ एक मरीज और कुछ नहीं इस बच्चे को कौन पूँचे का इतने बड़े अस्पताल में मरीजों की धक्कम धक्का परिचालकों का जन समुद्र तुम चले जाते तो एक और को ले जाकर उसने चिरोरी भरा मनवार कर उनकी बाहें थाम दी आत्मियता से अधिकार से इसमें पूँचने न पूँचने की कौन सी बात है इतनी दूर से बाप को लेकर भी तो यह बाला की आया है कीर नहीं अपने घर से घर मिला था इनका छज्य से छच्या और फिर अपनी बिट्टू अपनी बिट्टू इनी के हाथ हो याद है कुछ शीत सरक्ती रात को दाई के लिए भागे फिरे थे चाचा जी तुम भी कपकप की पुरानी बातें उखाड कर बैठ चाती हो समझती क्यों नहीं एक बार अपनी जिम्मेदारी पर मरीज भरती करा दो फिर बस सुबह शाम हर समय वह तुम्हारा खाना पीना जीना हराम करतेगा आज दवा नहीं कल डॉक्टर से कहदो ध्यान से देखे खाने का प्रबंध, रहने का इंतजाम सौ जंजट कौन करेगा यह सब बेबात का बवाल बेमतलब मुझे और भी काम है अपने अनुपम में लंबा सा छुब्द भाषन देकर बल पुर्वक उसके हाथों से अपनी बांग हीचली वह मुर्क सी देखती रह गई अनुपम को एक टक इतना गूड ग्यान सही समी करन दुख आश्चर और विसमे भरा खिस्याना पन आत्मा को काच की तीखी धार सा काटता चला गया अब तक का पाला हुआ ब्यामोह मुलम्मे के पत्तर सा लोहे की कठोर सलाग से उतरता चला जा रहा था शेश क्या था अकतिनी कचोट आस्था को ध्वस्त करता अव्यक्त गडित ग्यान लखनव से अनुपम के मित्र के कोई दूर के रिष्टे के बीमार मामा आय थे तब तो ऐसा नहीं हुआ था पूरा असबाब उन्होंने हमारे घर पटक दिया था दर्प भरी उनकी पत्नी के नाज नकरे अलग ड्राइवर नौकर और चम्चों की जमात सुबह उठाकर दस्यों बार तो चाय बनती फिकती फिर बनती नाश्ते में बारह बच जाते फिर अस्पताल खाना ले जाने उनका नौकर डेड़ बजे ही सिर पर सवार हो जाता अनुपम चकरगिन्नी की तरह कभी डेपार्टमेंट तो कभी घर घुमेर खाते रहते पालतू पशु से उनी के हुक्म पर उठते बढ़ते एक बार भी माथे पर शिकर नहीं देखी थी वह ही जुझला उठती क्या है जैसा हम खाते हैं ये नहीं खा सकते बच्चे छोटे हैं क्या क्या करूं अरे भाई भारी ओहदे पर हैं मंत्रियों को भी नचा दे ऐसी पोस्ट है इनकी होटल का खाना कितने दिन खा सकता है कोई इस समय संकट में है हमारा कोई काम पड़ेगा तो आनन फानन अनुपम उसे समझाते पर आज ड्राइंग रूम की ओर बढ़ नहीं पा रही थी जहां खड़ी थी उसी सिमेंट के फर्स से चिपके पाउं उठते ना थे कैसे जाती उस आगंतुक के समीब जो सहद विश्वास बांधे इस देहरी पर बैटा था डॉक्टरों से अधिक आस्था भय अनुपम पर टिकाए बीमार ढहते पिता के साथ मधुरा से यहां तक आपतियां जेलता सहता विपता का मारा आया था अपनी और आती हुई पाउं की आहट पर कान लगाता हुआ आतूरता से अनुपम की प्रतीक्षा में उठने कीसी अधर मुद्रा में कुर्सी पर टिका था मुरली तुम चलो कैजिवैल्टी लिखा है न जहां वहीं दर्बान से पूछ लेना डॉक्टर कहां है वह उससे कैसी सतही बातें समझाने का प्रयत्न कर रही थी जैसे किसी अनजान राहकीर को उसके गूर गंतब की और उंगली दिखा कर ततस्थ भाव से अपने घर की और चल दी हो भाई साब कवाएंगे भावी जिस प्रश्न का उत्तर वसुधा के पास नहीं था उसे ही अधीरता से वह उसके समक्ष पसार बैठा भाई साब को बड़ा जरूरी काम है मुरली आवश्यक मीटिंग वह किसी तरे उसके प्रश्न को फलांग गई वह बेहद हताश हो उठा सूनी सपाट आँखों में पनीली परत उतर आई फिर नमस्ते भाई साब अंदर की ओर चले जा रहे अनुपम की ओर हाथ जोड़ दिये भाभी मा मिलने को कह रही थी सीडियों पर उतरते उसे अचानक याद हो आया वह इस घर से मिले परायपन के कसैले स्वात को गले में उतार कर भी आत्मियता जोड़ने में लगा था हा ना ना कुछ भी नहीं कह पाई वह केवल कातर भाव से उस निरे भोले बालक को देखती रही जब तक वह सीडियां उत्रा जब तक की वह सड़क के ठंडे दुदलके में खो नहीं गया अनुपम के जाते ही कटोरदान में पराठे भर कर अस्पताल की और भागी थी वसुधा तेज चाल और भीतर उठ रहे चक्रवाच से हाफती हुई सांस जुडती ना थी भरी ठंड में अंदर से गर्मी का भभूका सा उठने लगा ज्यादा दूरी नहीं थी केवल एक सड़क को पार करना था फिर भी सांसों की तेज धौकनी हाफते हुए कैजुएलिटी में घुश गई डॉक्टर साहब हरी शंकर नाम का कोई मरीज हरी शंकर गुपता कहां है स्वर अंत में रिरिया उठा डॉक्टर साहब जब तक रजिस्टर में नाम खोज दे तक तक केविनों के परदों को उठा उठा कर देखने लगी एक दो तीन नहीं चोथे परदे के पास आंखी ठिटकी रह गई पत जिन्ना तार तार धोती में लिप्टी बुढ़ियाती कमजोर काया उसे चाची जी की अनुक्रती सी लगी थी रोगी पर जुकी हुई व्रद्धा उसके कान के पास मुह ले जाकर पोचने का यत्न कर रही थी वह पलदोपल अंचीनी ब्रह्म में खड़ी रही धीरज नहीं बन सका पीछे से पीठ जुकर अपनी और उन्मुक करने का जिज़कता सा प्रयास सहसा बुढ़िया मां पल्टी चाची जी अनायासी मुक्र से निकल पड़ा त्वचा में लिप्टे अस्थी पंजर को नहसंदे वह पहचान गई थी पलभा ठहर कर पाउं में जुक गई वे अपलक पहचानने के प्रयात्न में खड़ी निस्संग द्रस्टी से निहारती रही देर तक फिर बहु तू अकेली अनुपम नाहीं आयो इतने सारे प्रश्णों का सुद्रण उत्तर वसुधा के पास था ही कहा बस इतना ही हाँ चाची जी मैं बहु तेरे चाचा जी वे उनकी और इंगित करके कपकपाते स्वर में रोने लगी विकल वेतना से छटपटाती सी क्या कहकर धीरज बंधाती वसुधा सजल आँखों से कभी उन्हें देखती कभी चाचा जी को मोटी नसों के जाल में बंधे उनके हाथों को खड़ी-खड़ी सहलाती रही चाची जी यह है कटोरतान आगे कर दिया जामे का है बहु उनकी मद्दिम सी आवाज ऐसे ही कुछ थोड़ा सा खानों है? खानों तो हम घर से बनाई लाए हैं बहु तु काहे को दिक कित में परी बेटा? आर्द भाव जुरियों के बीच फैल गया सांच को अनुपम के लोटने पर वसुधा ने उनके बिना पूचे ही सारी व्यथा कथा सुना दी वे मूख शोता बने सुनते रहे ध्यान पूरवक कटोर दान में खाना ले जाने वाली बात के मुहाने पर यका यक अनुपम के चेहरे की नसे तन गई वे भावक उठे नाक क्रोध में उठने गिरने लगी ऐसा करो तुम वही जाकर रहने लगो उनी के साथ यहां लोटकर ही क्यों आई? अपरमित आकरोश का उफंता जुआर अप्रत्याशित बे अर्थ रोश वह दहल कर रह गई अनुपम क्या कह रहे हो तुम? बस चार चेह रोटी और क्या? बस इतना ही तो और तो कुछ नहीं चार चेह रोटी की बात नहीं है गलत लिफ्ट दे रही हो तुम व्यर्थ में मुह लगा रही हो कौन हैं ये हमारे? जो मुह उठाय यहां चले आये हैं कौन लगते हैं हम इनके? बोलो, ना उठने की तमीज, ना बोलने का शहूर कंजर साले घर में बेनाप सन्नाटा पसर गया हर कोना इस्तब्ध, हर दीवार सहमी हुई करने का नाटक करने लगी मनो छोब भरी आँखें पापा पर गाड़ कर पलक जपकाना भूल गया हत प्रभा वसुधा अनुपम ऐसी करुणा विहीन कठोर पाशाणी छाती के भीतर सांस लेते होंगे उसने कभी सोचा न था रात भर संबलित बिस्तर पर पड़ी आस्मों से तकिया भी गोती रही इतना हक नहीं कि दो रोटी किसी को ग्रह स्वामनी का आहत स्वत कुचले नाग सा बार बार फोपकार भरता लेकिन अगले दिन किसी काम में उसका मन नहीं लग सका मुरली का बेबस उदास चहरा चाची जी की जुर्री भरी सूरत पर याचक सी दो आँखें और चाचा जी की रुग्ण कंकाल काया उसके मन पर तस्वीर सी चप गई उनके पास अस्पताल में अधिक आना जाना ना हो सका पाउं के आगे इस्तर की सीमा रेखा खिज गई मन बार-बार अगनी रेखा लांग जाना चाहता था लेकिन मुरली बार-बार घर आने लगा तो चाची जी रोज सवेरे नहाने धोने को दर्वाजा खट-खटाने लगी तब इन विचारों के नुकीले अंकुष राह रोक लेते अनुपम की चबा जाने वाली नजरों को जेल पाना अतिती के अपमान की आशंका उसके पाउं को देहरी के पीछे धकेल देती काम समाप्त करके स्वेटर की सलाईया उतारने वह बालकनी में फैले धूप के नन्हे टुकडे पर जा बैठी तभी दर्वाजे पर हल्की सी थपथपाहट हुई वजुदा के कान चोकनने हुए फिर वही दोहराव द्वार खोला सामने एक सीड़ी उतर कर चाची जी खड़ी थी नीचे से उपर तक देखती नहीं उनके पावों में रवड की पुरानी गठी चपल मटमैली धोती पर सूती चादर लपेटे हुए जुकी हुई मुठी भर कद में सिमा टाई बृध्धा आओ चाची जी वसुदा होटों में बुदबुदा कर रह गई ना चहक कर बुला सकी ना हिलक कर मिल सकी सहसा अपनत्य को रौंधता एक दुर्भेत प्राचीर उठ खड़ा हुआ जिसमें कैद मोह माया में रची बसी नारी खड़ी-खड़ी सूखने लगी संतरस्त आत्मा में गहराय बिछोब विवश्ता की प्रतिच्छाया में पनपते वे द्रोह को पीती हुई कहां मथुरा से चली थी तो सौसो बार कहकर आई थी चाची ची दिल्ली आना अपनी बहु के घर को अपने चरुणों से पवित्र करना मा और सास तुमी तो हो चाची बस तुम वे कुर्सी पर बैटने में अचकचा रही थी वसुधा ने कंधों से पकड़ कर हटात बैठाने का प्रयत्न किया कमरे में चारो और नजरें फेरती वे सिहर उठी संतोशी भाव चेहरे पर उभर आए कुछ मधुर बोल बड़ाओ अच्छो है रीबहु हमारो अनुपम खूब भले भूले हजारी उमर करे भगमान तु राजरानी बनी रहे पेटी बालक बने रहे आशीशों की बोचारों के बीच वे भूले बिसरे आहलाद में आकंट डूब गई दुखी भावों से एक पल को पला जटक बैठी बिट्टू कहां है बहु वे चाव और लाड से पूँच रही थी इस्कूल गई है चाची और मुन्ना वे मनु के लिए पूँच रही थी चाची अब चाचा जी की तबियत कैसी है वसुधा ने बीच में ही उनकी बात काट दी जै लिये आई हूं बहु तू कहां ढूड़ेगी फिर उन्होंने सलूका की जेब से एक परची निकाल कर उसके समक्ष रग दी लिखाई मुरली की होगी वार्ड डी टू वेड नंबर 36 दूसरी मन्जिल चाई का गिलास थामा कर वह उनके पास ही बैट गई वे पती की बीमारी को लेकर दुखी बीच बीच में रोने लगती मथुरा आगरे के सब अस्पताल छान मारे बहू पर रोग की जड़ ना ही पकर पायो कोई जाने मिटी कौन सी बिस्बेल सरीर में फैल गई है मुरली अकेलो कहा कहा करे जे तो महीनन से काम पे ना ही गए मीरा कुँ घर छोड़ के आई हूँ सिलाई कटाई करके एक बख़त की रोटी कहते कहते उनकी हिलकी बंद गई अंदर तक से तूट चुकी औरत को वस्दा तसल्ली देती रही बेबात का धैर बंधाती रही अनुपम के लोटने का समय हो चला था अद्रश धुक धुकी चिंता कुल संभावन आए वह चाची जी को विदा करने की हरबड़ी में थी बहु जाए तू धर ले वहाँ अस्पताल में कहां कहु चोरी चकारी है जाए उन्होंने पुरानी गीसी मैली सी जन्जीर वस्था के हाथ में धर दी दवादारू में का पताव कितने लगें वे जन्जीर की पूंजी पर आश्वस्त थी सीडियां उतरते में उन्हें अनायास याद हो आया बहु एक भगावना होई गव कोई कंडम सो पुरानो वह दोड कर रसोई से हैंडल वाला भगावना उठा लाई जिसे देख कर वे तनिक सकुचा कर बोली जी तो बहुत अच्छो है खराब है जाएगो कोई पुरानो जो तुम्हाई काम न आप ले तो जाओ वसुधा बीच में ही बोल पड़ी वह उन्हें दूर तक छोड़ाई सड़क पार तक चाची जी कहा करती थी मुरली की बहु तो ना जाने कब आवेगी और कहा करेगी वसुधा है मेरी बहु मेरी बेटी सोचते हुए लोटने लगी बच्चे आ चुके थे मम्मी पापा आप पर क्यों चिला रहे थे कौन थे वे जो सवेरे आये थे बिट्टू ने रंतर पूँचे जा रही थी कोई उत्तर न दे कर वह खाना गरम करती रही आप अस्पताल में उन्हें खाना दे कर आई थी मम्मी अच्छा किया वे भूखे होंगे न उनका घर यहां नहीं है न वह बच्ची का मुख देखती रह गई यह तू कह रही है मेरी बच्ची वसुधा ने बिट्टू का चेहरा हाथों में भर कर चूम लिया पर अभी तू चोटी है बिट्टू निरी ही भोली बड़ी होकर तू भी उसके नहस्वास बच्ची के गालों पर जलती उश्मा बिखेर गए वसुधा का मन ना माना था पाउं उसी ओर बढ़ गए सड़क के किनारे खड़ी थी आता जाता ट्रैफिक उफ कारों बसों की सीधी साप सी कतार बेंद दाएं बाएं देखकर सड़क पार करती हुई वह अपनी रो में चली जा रही थी की अस्पताल के बाहर पटरी पर निगाह बर्बस ठहर गई तीन इटों के बने चूले में इधर उधर से बीनी हुई पतली कांटे तार लकणिया दुदवाती आग की लप्टे और उपर वही भगोना चड़ा था जो चाची जी को दिया था पीला पानी उफन कर किनारों को छू रहा था पास ही बैठी एक ग्रामेर लड़की कवों को उड़ाने में लगी थी वह सुधा खड़ी थी कि चाची जी आ पहुची बहु तू कहां कहां जा रही बेटी उनके लिए दाल बनाई है बच्चिया वे भगोने की और संकेत कर रही थी अब जीवे की आस नाए बची बेटी कह रहे कि गंगा देई तू अपने हाथ से दाल बनाए के खवाए दे चाची मैली दोती के छोड से आँखें पोँच उठी फूटे काज ठुकी अलंग दीवार उसका घर इतना पास और चाची जी शीत सरक्ते कोहासे के बीच चोड़े में चूला धरे उदास उच्छवासों में घिरी वह घर लोटाई अनुपम आ चुके थे शीगरता से भाग कर रसोई में गई वसुदा और दो प्याले चाए हाथ में लिए पती के पास जा बैठी वहीं कहीं थी अस्पताल अनुपम का प्रशनात्मक्स और स्वाभाविक सरल था हाँ सहज भाव से स्विकार किया उसने कैसे हैं अब पता नहीं मैं तो अस्पताल के बाहर से ही लोटाई चाची जी वहीं मिल गई थी अनुपम की नर्माई सहज प्रकती देख वह सब कुछ बता देने का दोसाज कर बैटी भगवना देने के संतोश से लेकर उसमें उबलते पीले दाल के पानी की दारुन काथा तक सब सुना डाला तुम भी देखाते अनुपम नितांत भोले भाव से दिया मश्वीरा ऐसा करो तुम उठाव सामान जाओ यहां से आई से गेट आउट गेट आउट फ्रॉम हियर दिस इस माई हाउस अनुपम का आकस्मिक स्वरप्रहार विसफोर धमाके सा नीचे सडक से जाटक राया गली में चलते लोग ठिठकने लगे उन्हीं चमारों में बैठो जाकर पकर लाओ मथुरा से आगरा से तमाम कंगले आ जाएंगे कोड़ी दरित्री करवाओ सब का इलाज उस गंदी गली में पैदा होकर क्या सारे मुहले का ठेका ले लिया है मैंने निरंतर फटते दहकते ज्वाला मुखी के समक्ष अब राधिनी सी खड़ी भस्म हुई जा रही थी वह आखिर क्या हो गया है तुम्हें अनुपम ये लोग तो इतना तंग भी नहीं करते जितने वे लोग इस दो टके के आदमी से उनका मुकाबला समझती है वे कौन थे बड़ी इंसानियत की पैरोकार बनी फिर रही है घर में क्या हो रहा है बच्चे क्या कर रहे हैं कुछ पता नहीं जा वहीं बैट फुटपात पर उनी के साथ सा उनका क्रोध निक्रश्टतम रेखा लांगने लगा अनुपउं की अमानवीये चीक से बिट्टु जार जार रो उठी मनु चीक कर मा की टांगों से लिपट गया क्रोध और अपमान के मिले जिले विश्कों घूट थी वह ड्राइंग रोम की ओर भागी थी मुरली खुले दर्वाजे से ड्राइंग रोम में कब चला आया वसुधा देखते ही चौकी वह आवाख पर कटे क्रोंच सा आशा विहीन दरिद्र विपत्यों के उत्पीडन से आकरांथ वह मिल नहीं पाई थी तो माने ही पीछे दोड़ा दिया मुरली भाभी आई लोट के चली गई तू ही मिले आज जाय के बाभु जी को पूरो हाल चाल बताया डाक्टर से अनुपम बात कर ले तो कचु समझे तो सही हमाई तो समझ में ही ना ही आवत कचु वह उल्टा लोट गया पीछे रह गया उसका निशब्द संभाशन मौन द्रश्टी से जर्ती पीड़ा वसुधा कटती चली गई अनगिनत खंडों के बीज ब्याहा कर आई थी एकाकी सूना धर सास ना ननंद जिठानी ना देवरानी निर्जन मकान में निपट अकेली दूसरे ही दिन से अम्मा ने भेजो है अम्मा कह रही थी भावी अकेली होगी जा वही बैठना भावी का मन लगा रहेगा ग्यारह वारह वरस की बच्ची फ्रॉक पहने पास पड़े बोरे पर बेधड़क आ बैठी कभी वसुधा की साड़ी चूकर देखती तो कभी पायल के रौनों को बजाने का असफल यतन करती वसुधा मुस्करा देती जवाब में वह भी मोहक मुस्कान बिखेट देती मैं आपके बरतन दो दूँ अम्मा ने कहा था भावी को काम नहीं करने देना नई ब्याही हैं वह पुर्खिन बनी अम्मा के कथना नुसार रसोई में से जूठे बरतन बटोर कर माजने लगती बहुत रोपने पर भी नहीं मानती वह मीरा थी मुरली की बड़ी बहन रात को बातों के बीच अनुपम को मीरा की बात बताई तो कहने लगे चलो ठीक है तुम बोर तो नहीं हुई भाबी आप खाना ना बनाना अम्मा बना देंगी और दोपहर को अनुपम के आते ही मीरा थाली परो से तौरिया से धके चली आ रही थी भाबी महावर लगा लो मैं ना इनको बुला ला हूँ मेहंदी लगा देगी आसुधा को गहरे तक बांधती चली गई अनुपम तो इस गली में जन्म से ही रहते थे लेकिन वह मन से उपजे संबंथ जड़ पकड़ कर खड़े हो गए पन अपने लगे और धीरे धीरे सुद्रडता से खड़ा होता गया इस नेहिल्फ शीतल च्छाओं का एक वट ब्रक्ष इसी आवा जाही के बीच बिट्टू का जन्म हुआ था चाची ने पूरा ध्यान रखा था कपिला गाय सी है गई है रीबहु बोल तेरो का खाई वे को मन है वे पूँचती और वसुधा तुरंत बोल उठती अर्बी का पानी वाला अचार प्रसव वेद्नम में वे उसके साथ ही थी उसे पकड़े हुए ऐ परमात्मा बिध्वा महतारी की अकेली धिये है निर्वार जल्दी मेरे परमेसुर चाची भगवान से पूरे बखत गुहार करती रही फिर तो बिट्टू का नहाना धुवाना काजल टीका सब वे ही करती मेरे हाँच से काजल लगाए के आँखें बड़ी-बड़ी है जाएंगी मेरा की तरह वे कहती और वसुधा अनिर्वचनी आनंद में समा जाती बिट्टू की आँखें मेरा जैसी हिरनी की तरह बड़ी-बड़ी नीलम जड़ी शाम को चाचा जी प्रैम खींचते बिट्टू को उस सक्री महीन गली से निकाल कर द्वारीका धिश के मंदिर तक घुमा लाते बिट्टू गुडिया की तरह प्रैम में बैठ जाती वे उसे चज्जे पर खड़ी दूर तक निहार कर सिहाती रहती अनुपम आए दिन साप्षातकार के चकर में बाहर रहते चाची जी उनका चिंतातुर चेहरा देखकर तुरंत कहे उठती फिकिर मत करियो अनुपम हम है यहाँ बहु अकेली नाय रहेगी बेटा मीरा सोजाएगी मैं सोजाओंगी नहीं तो बहु तालव लगाएके हमारे घर सोजाएगी अनुपम कभी मीरा के लिए सूट का कपड़ा ला देते कभी चाची को इकलाई किनारी की धोती मुरली तो जब करेगो तब अनुपम की लाई धोती पहरी है मैंने वे होस उठती फूल भरती नई धोती का पला बार बार सिर पर सरकाती जाड़ा आते ही मीरा भाई साप को सूटर बुन दै बिट्टू के मोज़ा भुन बेटी को आदेश करती होली को गुजिया बना कर धर जाती तेवहार को मो अंधेरे ही कड़ाई चड़ा कर कचोड़ी सेंग डालती मीरा जा भाभी को दे आग बालक वारी है काम धंते में दुबहरी है जाएगी बाई नाश्ता में खाय दिंगे दोई जने ऐसे ही दिन महीने साल निकल गए मीरा की फ्रॉख शलवार भिगोते बिट्टू बड़ी होने लगी एक दूसरे के लिए करते धरते दिन बीत रहे थे फिर एक दिन अनुपम को नौकरी का नियुक्ती पत्र मिला था दिल्ली के लिए भरपूर खुशी हुई थी आखों में रंगीन रोष्णिया जिल मिलाई धरती पर सपनों के इंद्र धनुष के चे थे विदा के दिन मीरा बहुत रोई वसुधा समझाती रही पगली रोती हो तुम आना वहाँ मैं तुम्हारे भाई साब को भेजूंगी तुम्हे लेने फिर देखना चिडिया घर लाल किला कुतुब मिनार अब हस तो चलो चाची ने खाने का कटोर दान संग में बांधा जाडी बहु आटव और घी वहां कहां जाते ही नाश्ता पानी में और जहेगी चलते समय बिट्टू को चूमा उसका हाथ थुक थुकाया नजर उतारी रिक्षा पर बैठने से पहले वसुधा को छाती से लगा कर खोब रोई वह भी रो रोकर उनका कंधा गीला करती रही आसपास की औरतें आखें पोंचती जोडाएं वह बहु की विदा थी विदा वेला का वह दिन और आज का महूर्थ संबंधों के वट रक्ष को चबाती स्वार्थ सोच की अमर बेल सहरते संबेदना को चूटता महानगर का विशैला दोशित प्रभाव और आपा धापी की निसीम दोड का सतत सयोचन कब अनुपम के मन को रेतीला रेगिस्तान कर गया पता ही ना चला क्या कुछ नहीं थे वे लोग हमारे अनुपम से किस तरह पूशती घर में मचे विपलों के डर से और धांगनी ने उसी तरह अधर भीच लिये जिस तरह पती की भित भेदी पर बाहर के द्वारबंद करती फिरी थी चाचा जी की दशा तो गंभीरतर होती जा रही थी मुरली फिर चार-पांस दिन नहीं आया वह निस्सहाय ना जाने कैसे व्रिद्धा मा के साथ फटी बरसाती मोम जामा की छट तानकर करकराती ठंड में फुटपात पर प्राणों को गलाता रहा होगा कभी अद्मरी हुई मा पिता के साथ रहती होगी कभी भीशन संकट के दलदल में फसा मुटली वसुधा ऐसे ही कलपना कर लेती बस ऐसे ही एक दिन करुन अंत ने अपना पंजा फैलाया तो मुरली बेबस लाचार फिर उस घर की सीडियां चड़ता हु आखों में आसों का लबालब तालसा बन गया था होट फटकर कौर कौर थे सूखी पपड़ी के नीचे खौन रिसने से बनी गहरी लाल धारियां कोहनी और घुटनों पर तार-तार वस्त्रों में बड़े-बड़े गोलाकार छेद किसी भिकमंगे से बुरी दशा दीन मलिन शोक संतप्त कच्ची गदराई उम्र में पाले के मारक प्रहार से उजड़ता सा बस खुर्दुरी कलाई पर घड़ी अवश्व बंदी थी भाई साब बाबु जी जा रहे हैं आखिरी समय है एक बार बस एक वह अनुपम के समक्ष घिगिया उठा जो होना है होकर रहेगा ह हमारे जाने से ही क्या हो जाएगा मुर्ली अनुपम में ना जाने क्यों उस विशत हिर्दे से जवाब मांगा शाश्वत सत्य के उपदेश तले दाब दिया उसे कुछ नहीं भाई साब बस हमारी हिम्मत मा को आप से वह आगे प्रयत्न करने पर भी नहीं बोल सका वसुधा अंदर जाकर जटपट चाची जी की जंजीर हाथों के बीच दबा लाई और मुर्ली की कमीज की जेब में डाल दी यह तुम्हारी मुर्ली तुम चलो हम आते हैं वसुधा अनुपम के कुछ कहने के पहले ही बोल पड़ी अपनी बजर देहरी से उसे हटा देने की चेश्ट है अनुपम चलो कुछ घट नहीं जाएगा हमारा अब वे जीवी थी कहां रहेंगे जो तुम्हें परेशानी देते नहें पती को बिघला देने का अंतिम प्रयास कर रही थी चल रहा हूं अनुपम का शेगरता भरा निर्विकार स्वर वसुधा और अनुपम लिफ्ट की प्रतीक्षा किये बिना ही दो मंजिल उंची सीढियां चड़ते चले गए देखाओ आखें खोलो अनुपम आए गयो बहु ठाड़ी है देखो तो सही तुम कहते रहे कि अनुपम के पास लाएके चलो वो ही मेरो इलाज करवाय जैगो देखी तो लेव एक बेर चाची ने लंबी सांसे भरते चाचा जी का चेहरा हिलाया डुलाया अनुपम गद्दे के नीचे से निकाल कर केस शीट देखने लगे पलके खुली दो बूंद पानी आँखों की कोरों से इधर उधर ढलक गया ना अधरों में कोई प्रसफुटन ना हाथ पाओं में कोई गती ऑक्सी जा रही थी मुरली सिर्जुकाय खड़ा रहा चाची धीमे धीमे सुबगती रही थोड़ी देर रुक कर दोनों चले आए वसुधा रात भर जागती रही गहरी नेंद में सोय अनुपम को बीच बीच में हिला देती मगर वे ठंडक के कारण रजाई में लपेट कर खराटे भरने लगते अब तक तो खत्म हो गए होंगे अनायास ही अनुपम कहे उठे फिर चाय का प्याला तिपाई पर टिका कर अख़बार देखने लगे उसे लगा कि जचकोर कर कहें कि चलो वह अकेला बालक लेकिन अंतर में समाया भय प्रतार्दना का संत्रास उसे जड़ करता रहा डिपार्टमेंट जाते समय होता जाऊंगा अनुपम का यह वाग्प सुनकर भी वह गूंगी बहरी बनी रही घर रीता होते ही वह भागी थी वार्ड डी टू बेट नंबर 36 पता लगा चाचा जी रात ही डेड बॉडी मौर्चुरी में रखी है हर बडाती सबसे अस्पताल के मुख द्वार पर खड़ी रही इधर उधर तागती कहीं मुर्ली कहीं चाची जी पर कोई नहीं मिला वही ग्रामीन बच्ची जो उस दिन दाल के भगोने के पास बैठी कवे उड़ा रही थी दोड़कर समीब चली आई लाश ले गए मुर्ली भाईया टैक्सी के पैसा नहीं हते तो हमारे बापू के संग जाके अपनी घड़ी पेची और अम्मा जी की जन्जीर यहीं यूसुप सराय में अकबक ओसन वह खड़ी रही देर तक बोराई बावरी सी फटी आँखें शोने में गारे फिर भारी बोजिल कदम घर की ओर धरने लगी आज ना दाएं देखा ना बाएं ना जाने कैसे सड़क पार करती चली आई कुछ तुड़े मुड़े नोट हतेली के बीच दबे पसीजते रहे और आज बरसों बाद यहां अचानक भर राता हुआ इसकूटर बैंक के आहाते में गुसा हर बड़ाहट में वसुधा की तंद्रा तूटी वह दूर तक भोचक सी देखती रही इधर उधर जैसे कोई द अंधे पर हाथ धरे अनुपम का आहलादी स्वर्चैका आनन फानन सारा काम हो गया रुपए गिनकर अनुपम ने बड़े जतन से बैग में धर लिये मुरली ने उबार लिया अनुपम को गहन चिंताओं के अतल अथा सागर से पलपल बढ़ते जंजावाती रक्त चाप के उच्च जवार से और डूबती हुई धनराशी पर निकलते विकल प्राणूं से मुरली असीम उत्सा भरे अतिरे की स्वर में कहे जा रहा था भाई साप रास्ते में घर रुका था मा खाना बना रही हैं आपके लिए मगर अब इतना समय कहा है अनुपम ने निराधार बहा वे अजबसी अव्यक्त इस्थिती में थे जैसे आत्मा की गिरावट के ठूट में वन वगाये हुँ और वे उससे निकलने के दुरलख प्रयासों को टटोलते असमर्थ निस्सहाय हापने लगे हुँ मैंने कहा मासे मगर वे मानी कहां कह रही थी बहु आई है ऐसे ही बिना खाय पिये चली जाएगी फिर वही गलियां वही रास्ते बेहत सक्रे दीवार से दीवार जुड़ी हुई छज्जे से छज्जे मिले हुए और मकान से मकान रगड खाते हुए नुकर पर ही हलवाई च चाचा मिल गए अनुपम बाबू है का कहते हुए लपक कर गह लिया अनुपम को खड़े पीट सहलाते रहे बिल्कुल ही दिल्ली वासी होकर रह गए भाया पल भर रोक कर पत्ते के दोने में मिठाई बांधी और मुरली को पकड़ा दी अनुपम के साथ रख देना बच्च खा लेंगे मुद्दत बाद उस घर में प्रवेश किया था वही धुला पुछा इटों के खरंजे का आंगन लोहे की लंबी सलाखों तार बड़े बड़े जंगले चाची ची वसुधा उनके पाओं पर जुकी वे पल दो पल देखती रही खड़ी हर्शाती रही मुक से अ अंजोए अनुपम की पसंद के कस्वाई व्यंचन बड़े मनोयोग से तयार किये थे बड़े जतन से परोसने लगी उनका किया सतकार वहे क्रतार्थ भाव बहु मीरा ब्याह भर देखत रही कि भावी आवेगी भाई साब आवेंगे रोबत रही बहु तोय याद करकें कार तो मिलव होएगव वसुधा निहशब्द कंट में बबूल की कांटो भरी सूखती तहनी अटक कर रह गई अनुपम ने सौका नोट परस से निकाला और चाची के हाथ पर धरने लगे मीरा के लिए चाची जब आय तब दे देना दूबती आवाज महीन मधिमो चली ना ही ब पेला तक आखें गीली थी बिलखने जैसी इस्थिती मुर्ली दिल्ली आना तुम तो आते ही नहीं हो यार चाची को लिवा लाना अनुपम के मुक से निकला भाक हकला कर उनके होटों पर ही दम तोडने लगा तो ये थी कहानी कहानी आपको कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर पता है